आयोध्या में आज राम लाला की प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है जिसको लेकर हर तरफ धुम है। पूरा देश राम में हो गया है। वहीं नरकट्या गंज के फुलवरिया के शिव मंदिर में लोगों में मंदिर को सजाद या गया है स्थानिय महिला और पूरुस शद्धाल हमको तो बहुत अच्छा लग रहा है और हम इसमें लगभग आज दस दिनों से लगे हुए हैं इस पैंचायत का अंदर हमारे पास जो अयोध्या से चलकर कलस और यह अक्षत जो आया हुआ था हमने पूरे पैंचायत में बाटवा दिया और आज हम खुद बच्चों को बा मंदीर जो तोड़ा गया था आज हमारे साथ पूस्तों के बाद हम लोग नहीं सोचे थे कि यह मंदीर का निर्माड होगा लेकिन धन्न भाग है हमारे हरत के लोग आज जिनके सबसे स्वरुपरी परधान मंतरी नरेंद्र मोदी जैसा आदमी आया उन्होंने इस कार्ज को स वहां प्रान परतिष्ठा किया जा रहा है आज हम अपने मंदीर को इसमें सभी ग्रामवासियों के तरफ से हम इनका आप कैति कर रहे हैं बहुत खुशी की बात है कि आज रामलाला का परान परतिष्ठा अध्या में हो रहा है और हम लोग वहां जाने में अस्वमर्थ है ल वह बहुत बढ़ियां से पुज़ा पाठ भी हमारे यहा हो रहा है अज भी दिपावली मनाई है। हम लोग सादू संथ हैं हम लोग जीतना सक्ति हो दिया जलाएंगे इस देख गाउं में भंडार चलाएंगे अपना सक्ति से जीतना है अपना जीवन दान कर देंगे हम लोग को पुर्बच से तफस्या कर देंगे हम लोग को पुर्बच को तरा दिये जहां हमारे अजुद्या में राम लाला जी को पाइदा किये है मोदी बाबु जी की जी जाएंगे आप मोदी जी की जाएंगे मोदी जाएंगे में दूनों समुदाय मिल के तहवार मना रहा है क्या कहिए इसको लेकर क्या को हैंगे बहुत कुसी को बात है कम इससरे के जाएंगे आप अपसमें मील का भाईचारासरह नहीं प्रानपकर सिर्था जो हो रहा है उसको फूसी समसी इंजुआय कर है करें यहां पर बंध के भी आ माची लो, एी बात्स बात्स पालत olarak है now बात्स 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 इजे घजे सौार बाब कान घसे करता करें